दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग R. Parthasarathy की एक फेमस पोएम the Homecoming को डिस्कस करेंगे दोस्तों। ये एक बड़े वर्क द रफ पैसेज का पार्ट है। इसके अंदर तीन जो पार्ट्स हैं, मैं एक एक करके तीनों को डिस्कस करूंगा। फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग Homecoming को डिस्कस करेंगे। इसमें भी छोटा सा पार्ट है ये जो आज मैं पढ़ाने जा रहा हूँ। दोस्तों थोड़ा सा इतिहास, थोड़ा सा बैकग्राउंड जानना पड़ेगा इनका। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूँ इस वीडियो के एंड में।
दोस्तों R. Parthasarathy इस पोएम में खुद के बारे में लिख रहे हैं। इंग्लिश लिटरेचर में फ्यूचर देखते हुए ये इंग्लैंड गए थे पढ़ाई करने के लिए, लेकिन वहाँ पर इनके भ्रम टूट गए। वहाँ पर एक तो गैरों की तरह बर्ताव किया जाता था, और जब ये लौट कर आए तो इनको ऐसे फील हुआ जैसे इन्होंने एक गलत रास्ता अपना लिया। पोएट बनने के लिए जो खास इंग्रेडिएंट की ज़रूरत होती है उस वो इनमें कमी थी, इसलिए क्रिटिक बनकर अपनी सारी ज़िंदगी चला रहे थे और उसको भी ये बेकार मानते थे, और एक टीचर बन के एक स्कूल में पढ़ा रहे थे, स्कूल में या कॉलेज में पढ़ा रहे थे, बताया नहीं। उससे भी बड़ी गलती ये हो गई, ये मानते हैं ज़िंदगी में, कि इन्होंने शादी कर ली। बोलते हैं कि उस वक्त जब मैं पढ़ाई कर रहा था लिटरेचर की, तब अगर ग्रीक पोइट्स को ढंग से पढ़ा होता तो उनका मैसेज ठीक से समझ में आता, पता चलता कि वो लोग सही कहते थे कि शादी मत करो। अभी फ़िलहाल मैं एक टीचर हूँ और दूसरे पोइट्स की क्रिएशन पर क्रिटिसिज्म करता हूँ। मुझे एहसास होने में काफ़ी समय लग गया कि मेरे पास ये जो सब्जेक्ट है इसमें मेरा कोई ओरिजिनल टैलेंट नहीं है मेरे पास। हालांकि मेरे जो वर्ड्स हैं ये इजीली आते हैं मेरे पास में, मतलब मैंने वर्ड्स तो अच्छे पढ़ रखे हैं, लेकिन फिर भी वर्ड्स को अरेंज करने से पोइट्री थोड़ी बनती है। पोइट्री तो इमोशन होती है, कम शब्दों में भी काफ़ी बातें कही जा सकती है। मेरे अंदर वो टैलेंट नहीं है, मैंने रियलाइज़ कर लिया। एक बार पोइट्री देख लेते हैं, हमको ढंग से समझ में आ जाएगी। ये वो पोएम है। वैसे ये एक बड़े वर्क का पार्ट है दोस्तों, रफ पैसेज नाम है उस वर्क का। और सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये, इन्हें प्रॉब्लम ये है कि इंग्लिश में एजुकेट होने की वजह से ये अपने तमिलियन कल्चर से दूर हो गए। फ़ायदा तो कुछ हुआ नहीं, जड़े और खो दी। और जब ये वापस लौट कर आ जाते हैं उसको Homecoming बोला है। चलिए एक बार पोएम देख लेते हैं। I am no longer myself as I watch the evening blur the traffic to a pair of obese headlight. मैं अब खुद जैसा ही नहीं रहा। जब मैं शाम के वक्त घर आता हूँ तो मुझे एकदम ब्लर ब्लर सा दिखता है, मतलब ठीक से दिखाई भी नहीं देता, धुंधला धुंधला सा दिखता है, ट्रैफिक दिखता है, ट्रैफिक में मोटी मोटी हेडलाइट्स दिखाई देती है गाड़ियों की, चारों तरफ ट्रैफिक हो गया है। आई रिटर्न होम, जब मैं घर वापस आया, tried my face pressed against the window of expectation. यहाँ शाम के वक्त घर लौटने की बात नहीं हो रही है। जब मैं इंग्लैंड से अब्रॉड से पढ़ाई करके वापस लौटा तो मैंने सोचा मेरी लैंग्वेज तो बहुत रिच हो गई होगी, अभी वहाँ पर तमिलियन कल्चर चलता होगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। मैं खुद को ऐसा फील कर रहा हूँ जैसे my face pressed against the window of expectation. कि मेरा कल्चर मेरी लैंग्वेज से था और मेरी लैंग्वेज बिल्कुल ख़त्म होती जा रही है। यहाँ पर चारों तरफ इंग्लिश का यूज़ हो रहा है, तमिलियन लैंग्वेज तो लोग भूल ही गए यूज़ करना। I climb the steps of my flat only to trip over the mat outside the door. मतलब जैसे जैसे मैं अपने फ्लैट की तरफ सीढ़ियाँ चढ़ता हुआ जा रहा था मुझे ऐसे लगा जैसे लड़खड़ा कर मैं घर के अंदर पहुँचने से पहले ही आउटसाइड द डोर, घर के बाहर ही, दरवाजे के बाहर ही गिर जाऊँगा मैट पर। The key goes to sleep in my palm. मेरी हथेली में चाबी थी, लेकिन ऐसा लग रहा था वो चाबी मेरी हथेली में ही सो गई है। यहाँ पर अपने कल्चर की चाबी की बात की जा रही है। I fear I have bungled again, that last refinement of speech terrifies me. कि फिर से लैंग्वेज में रिफाइनमेंट हो रहा है, ये तमिल लैंग्वेज में इंग्लिश वर्ड्स मिक्स होते जा रहे हैं और इस चीज़ से मुझे एक बहुत डर लगता है। The balloon of poetry has grown red in the face with repeated blowing. मतलब ऐसा लग रहा है जैसे मैं ज़बरदस्ती का इस लैंग्वेज को यूज़ करता जा रहा हूँ, भरता जा रहा हूँ इसमें हवा, और भरते भरते मेरा फेस जो है रेड हो गया है। For scripture I therefore recommend the humble newspaper. तो ये सब पढ़ने से तो अच्छा है कि आप न्यूज़पेपर पढ़ो। I find my prayers occasionally answered there. मेरी भी बातों का जवाब उन्हीं न्यूज़पेपर्स के अंदर मिलता है, तो मैं रिकमेंड करूंगा कि वो पढ़ो इससे बेहतर तो, क्योंकि कम से कम उसमें ये बताया जा रहा है कि किस तरह से हमारी तमिल लैंग्वेज जो है वो बहुत रिच है कल्चरली। लेकिन वो खुद का डिलेमा बताते हैं कि मुझे अब नहीं रुकना है, I shall perhaps go on, मुझे तो ये लैंग्वेज बोलते चले जाना है। सेम वैसे ही जैसे दिन ढलता है रात आती है, अनमाइंडफुल बेफिक्री के साथ में, like this unmindful of day melting into the night. जैसे नेचर अपना काम कर रहा है, सुबह से दिन होता है, दोपहर से रात होती है बिना रुके, वैसे ही मुझे ये काम करते जाना है। My heart I have turned inside out, मेरा दिल बाहर आ रहा है। Hereafter I should be content I think to go through life and the small change of uncertainties. मुझे अपना ये देखना होगा कि किस तरह से मैं इन्हीं चीज़ों में संतुष्ट हो सकता हूँ। मतलब ज़िंदगी बहुत अनसर्टन है, चेंजेस ऐसे हो जाते हैं पता नहीं चलता, इसलिए मुझे ये सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ना होगा। जैसे कि वो बताते हैं लाइफ के बारे में कि कैसे मैं फ़ॉरेन चला गया, वहाँ पर जाकर मैंने इंग्लिश में एजुकेशन ली। ये तो गलत ही रहा डिसीजन, क्योंकि हो सकता था कुछ और कर सकता था मैं अच्छा, यहाँ पर आकर बना भी तो एक बेकार पार्ट बना।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये पोएम समझ में आई होगी, इसका जो आइडिया है ये समझ में आया होगा। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।